नमस्कार दोस्तों, स्वागत करता हूं आज की इस वीडियो में। अगर आप भी इस बार इंटर का एग्जाम देने वाले हैं और आपका भी सब्जेक्ट फिजिक्स है तो इस वीडियो में उन सभी स्टूडेंट के लिए फिजिक्स का हम लोग सत्तर महत्वपूर्ण ऑब्जेक्टिव प्रश्न लेकर आए हैं, जो बिहार बोर्ड ऑफिशियल जो मॉडल पेपर जारी किया है उसका हम लोग सही सही आंसर की करेंगे और आपको इन सभी प्रश्न को अच्छे तरीके से याद कर लेना है, ठीक है। यानी जुबान पर ये सभी प्रश्न होना चाहिए। बिहार बोर्ड जो जारी करता है ऑफिशियल मॉडल पेपर, उससे प्रश्न पूछा ही जाता है हर बार, ठीक है। तो चलिए स्टार्ट करते हैं क्लास को और आपको पैंतीस प्रश्न पूछा जाएगा, एक सत्तर प्रश्न पूछा जाएगा, उसमें से पैंतीस ही प्रश्न का आपको जवाब देना है एग्जाम में, ठीक है। चलिए तो अभी स्टार्ट करते हैं क्लास को। आज का पहला प्रश्न देखिए क्या है, विद्युत द्विध्रुव आघूर्ण एक सदिश होता है, यानी सदिश राशि होता है जिसकी दिशा होती है ऋण आवेश से धन आवेश की ओर होती है। सभी स्टूडेंट अच्छे तरीके से याद कर लीजिएगा, ठीक है। सेकेंड क्वेश्चन है आपका, विद्युत क्षेत्र की तीव्रता का मात्रक क्या होता है। ये क्वेश्चन तो आपको रटवा दिए, न्यूटन बटा कूलम होता है, ऑप्शन नंबर ए। अगला क्वेश्चन है आपका तीसरा नंबर, एक कूलम आवेश में इलेक्ट्रॉन की संख्या कितनी होती है। ये प्रश्न सभी स्टूडेंट का सही होना चाहिए। कितना होता है, छह दशमलव दो पाँच गुने दस की घात अठारह, ठीक है। जो भी स्टूडेंट पहली बार चैनल पर है तो सब्सक्राइब कर लीजिएगा, ठीक है। अगला है, किसी विद्युत रोधी माध्यम का परावैद्युतांक का मान कितना होता है, इसका मान हो जाएगा आपका छह हो जाएगा, ठीक है। ऑप्शन नंबर यानी छह दशमलव जीरो यानी कि छह। एक विद्युत क्षेत्र विक्षेपित कर सकता है, ये अल्फा कणों को सिर्फ विक्षेपित कर सकता है, ऑप्शन नंबर सी। अगला क्वेश्चन देखिए, सिक्स नंबर क्वेश्चन है और ये क्वेश्चन आपको कई बार बतला भी दिए हैं। बतलाइए सिक्स नंबर प्रश्न का जवाब क्या होने वाला है। एक बिंदु आवेश क्यू को ई परिणाम वाले विद्युत क्षेत्र में रखा गया है, आवेश द्वारा महसूस किया जाने वाला बल का मान कितना होगा, तो इस बल का मान हो जाएगा क्यू इंटू ए ई हो जाएगा, ऑप्शन नंबर ए। अगला है, एल भुजा के ए, के एक घन के केंद्र बिंदु पर एक आवेश प्लस क्यू रखा गया है, घन के एक तल से निर्गत वैद्युत फ्लक्स का मान क्या होगा। घन की बात कर रहा है तो क्यू बट्टा से एप्सिलॉन नोट होता है, घन में छः का तल होता है तब छः लगा दीजिए, ऑप्शन नंबर आपका बी नंबर बिल्कुल सही जवाब हो जाएगा, क्यू बट्टा सिक्स एप्सिलॉन नोट हो जाएगा। अगला क्वेश्चन देखिए, आपका प्रश्न पूछा जा रहा है, एक गोलीय चालक की धारिता जो दिया गया है दस एक माइक्रोफैराड है, उसकी त्रिज्या क्या होती है, तो इसकी त्रिज्या आपको, आपको ज्ञात करना है, इसकी त्रिज्या कितना हो जाएगा। सभी स्टूडेंट का सही जवाब ये आना चाहिए। इसकी त्रिज्या आपका हो जाएगा कितना, ऑप्शन नंबर आपका बिल्कुल सी नंबर जो भी जा रहे हैं नौ किलोमीटर, ऑप्शन नंबर बिल्कुल आपका सही जवाब हो जाएगा। अगला देखिए, किसी संधारित्र की धारिता निर्भर करता है, तो इसकी धारिता जो निर्भर करता है ये प्लेटों के आवेश पर ये निर्भर करता है, ठीक है। अगला है, समान धारिता वाले तीन संधारित्र को पहले समांतर क्रम में जोड़ना है, उसके बाद श्रेणी क्रम में जोड़ना है, दोनों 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 दशाओं में इसकी तुल्य धारिता नौ अनुपात एक आ जाएगी, ठीक है। ठीक है, पहले आपको किस क्रम में जोड़ना है, पहले समांतर क्रम में तीनों को जोड़ना है तो तीन सी हो जाएगा समांतर क्रम में, फिर श्रेणी क्रम में जोड़िएगा तो इसकी समतुल्य धारिता वन बटा तीन सी हो जाएगा।
अब सॉल्व कर लीजिए, ये ऊपर चला जाएगा। अब इसको सॉल्व करने के लिए आना चाहिए, जैसे आपका है थ्री सी अब बट्टा एक बट्टा थ्री सी, इसको कैसे सॉल्व कीजिएगा, तो इसको सॉल्व करने का बहुत ही आसान है। जैसे पहले पहले आपको थ्री सी लिखा हुआ है तो पहले आपको थ्री सी लिख देना है, उसके बाद गुना कर लेना है। ये गुना जब कीजिएगा तो ये ऊपर चला चला जाता है, थ्री थ्री सी बट्टा एक, तीन तिया नौ बट्टा आपका नौ बट्टा एक हो जाएगा, यानी नौ अनुपात एक, इसको अनुपात में बदलेगा नौ अनुपात एक हो जाएगा, ऑप्शन नंबर ए, ठीक है। चलिए अगला क्वेश्चन है, बोल्ट वोल्ट मीटर इनवर्स मात्रक किसका होता है बतलाइए। सभी क्वेश्चन आपको रटवा दिए, सही जवाब आपका हो जाएगा विद्युत क्षेत्र का हो जाएगा। वोल्ट मीटर इनवर्स कर रहा है, वोल्ट मीटर नहीं, वोल्ट मीटर तो आपका विद्युत फ्लक्स का हो जाएगा, वोल्ट मीटर इनवर्स कर रहा है, ठीक है, तो सही जवाब आपका विद्युत क्षेत्र का हो जाएगा। अगला है विशिष्ट प्रतिरोध का एसआई मात्रक क्या होता है, विद्युत विद्युत प्रतिरोध का एसआई मात्रक क्या होता है, इसका एसआई मात्रक ओम मीटर होता है। देखिए विशिष्ट प्रतिरोध या आपको बतलाए थे, या प्रतिरोधकता का एसआई मात्रक क्या होता है, इसका ओम मीटर हो जाएगा, ऑप्शन नंबर आपका डी। अगला है परम शून्य ताप पर सिलिकॉन का कोई क्रिस्ट, क्रिस्टल व्यवहार करता है, तो ये व्यवहार करता है आपका पूर्ण कुचालक की तरह। अगला क्वेश्चन है आपका, देखिए निम्नलिखित में से कौन सा प्रतिरोध को इनमें से व्यक्त करता है, प्रतिरोध को इनमें से कौन सा व्यक्त करता है, देखिए ऑप्शन, सही जवाब ऑप्शन नंबर ए ही हो जाएगा, ये रेजिस्टेंस को व्यक्त करता है, यानी ऑप्शन नंबर आपका ए बिल्कुल राइट आंसर हो जाएगा। अब अगला क्वेश्चन है आपका, जब ताप में वृद्धि होती है तो किसी चालक का प्रतिरोध क्या होता है, इस चालक का प्रतिरोध आपका क्या हो जाता है, इस चालक का प्रतिरोध आपका बढ़ जाता है, क्या होता है, बढ़ जाता है, ठीक है, ऑप्शन नंबर आपका ए नंबर बिल्कुल सही जवाब हो जाएगा। अगला देखिए विद्युत परिपथ की शक्ति क्या होती है, आपको बहुत बार बतला चुके हैं, पी बराबर फॉर्मूला होता है वी स्क्वायर बट्टे आर होता है, ऑप्शन नंबर आपका सी नंबर बिल्कुल सही जवाब हो जाएगा। एक एप्सल इलेक्ट्रॉन वोल्ट किसके समतुल्य होता है बतलाइए, सभी स्टूडेंट बतलाइएगा, ये सभी क्वेश्चन आपको करवाए हैं या फिर नहीं, तो बिल्कुल आपका सही जवाब हो जाएगा एक दशमलव छः गुणे दस के माइनस उन्नीस जूल हो जाएगा, बिल्कुल ऑप्शन नंबर सी। विद्युत परिपथ के किसी बिंदु पर सभी धाराओं का बीजगणित योग क्या होता है, शून्य होता है, ऑप्शन नंबर सी। पढ़ते ही आंसर आ जाना चाहिए क्योंकि ये सभी क्वेश्चन आपको हम पहले भी बहुत ही रटवा चुके हैं, ठीक है। बिहार बोर्ड पूछा, ऑफिशियल मॉडल पेपर में ये सभी क्वेश्चन पूछा, देखिएगा एग्जाम में आपके एग्जाम में हंड्रेड परसेंट पैंतीस का पैंतीस क्वेश्चन आप सभी स्टूडेंट सही करके आएगा, ये मेरी गारंटी है, ठीक है। तो सिर्फ आपको अभी जितना वीडियो दे रहे हैं आपको याद कर लेना है और इसका पीडीएफ भी आपको टेलीग्राम पर दे ही दे रहे हैं, तो एक बार पीडीएफ को जरूर रीड, रीड कर लिया कीजिएगा। गतिशील आवेश ये उत्पन्न करता है, बतलाइए उत्पन्न करता है आपका विद्युत एवं चुंबकीय क्षेत्र में से कोई नहीं, ये क्या करता है, अरे यार ये तो ये तो कह, कह रहा आपका उत्पन्न करता है विद्युत और चुंबकीय क्षेत्र, ये दोनों उत्पन्न करता है। गतिशील आवेश क्या उत्पन्न करता है, विद्युत, विद्युत क्षेत्र और चुंबकीय क्षेत्र, ये दोनों उत्पन्न करता है, ऑप्शन नंबर आपका सी हो जाएगा। अगला देखिए क्वेश्चन आपका, अब देखिए इसका मात्रक आपको बतलाना है, म्यू नोट बट्टा एप्सिलॉन नोट का मात्रक क्या हो जाएगा बतलाइए। तो सभी स्टूडेंट का सही जवाब आना चाहिए और रूट के रूट में लगा दिया है, तो देखिए अब इसको हम बतला देते हैं, रूट के अंदर में ना, तो इस घबराना नहीं है। तो अब म्यू नोट का एक मात्रक क्या होता है, न्यूटन, न्यूटन अब बट्टा एप्सिलॉन नोट, इसको आप याद रखिएगा, अगर नहीं होगा तो याद कर लीजिएगा। बट्टा एप्सिलॉन नोट का मात्रक तो सभी को याद होगा, याद होगा कूलम स्क्वायर बट्टा आपका न्यूटन एम्पियर स्क्वायर होता है, और इन सभी के पावर में रूट है, ठीक है। तो पहले रूट के अंदर वाला काम कर लीजिए, तो देखिए क्या होगा आपका, ये देखिए ए स्क्वायर से ए स्क्वायर कट जाएगा, कट जाएगा ना। और देखिए अब अब इसको गुना कर देना है आपको, ये एन का इससे गुना हो जाएगा यानी एन स्क्वायर हो जाएगा, एन स्क्वायर अब बट्टा नीचा में सी स्क्वायर बच गया, सी स्क्वायर इसके अंदर में रूट लगा हुआ है, जब आप रूट हटाइएगा तो स्क्वायर ये दोनों कट जाएगा, न्यूटन बट्टा कुलम हो जाएगा। छः ऑप्शन नंबर आपका ए नंबर बिल्कुल सही हो जाएगा, सही जवाब हो जाएगा न्यूटन बट्टा कुलम, सभी स्टूडेंट याद रखिएगा, ऑप्शन नंबर आपका ए हो जाएगा। अगला देखिए, एक ही दिशा में, एक ही दिशा में जाती हुई दो समांतर इलेक्ट्रॉन किरण पुंज क्या करता है, तो याद रखिएगा सभी जो इसका सही जवाब हो जाएगा एक दूसरे को ये आकर्षित करेगी, ठीक है। अगला है निम्नलिखित में से कौन सा कथन है जो कि सत्य है, बतलाइए। सभी क्वेश्चन तो देखते ही आंसर आ जाना चाहिए। टॉर्क बराबर एम आपका क्या हो जाएगा, एम सदिश, एम सदिश क्रॉस बी सदिश हो जाएगा, ऑप्शन नंबर बी, ठीक है। इसको टॉर्क पढ़ते हैं, टी देखती है इसको टॉर्क पढ़ा देता है, टार्क पढ़िए, टॉर्क पढ़िए, जैसे आप टी ही याद रखिए लेकिन याद रखिए, ठीक है, ये नहीं टॉर्क पढ़ना जरूरी है, ठीक है। अगला देखिए, पृथ्वी के चुंबकीय क्षेत्र का ऊर्ध्वाधर घटक शून्य होता है, इसका ऊर्ध्वाधर चुंबकीय निरक्ष पर होता है शून्य, ऑप्शन नंबर डी। अगला है विद्युत चुंबक बनाने बनाने के सबसे उचित धातु इनमें से कौन है, सबसे उचित धातु का नाम हो जाएगा आपका नरम लोहा, ठीक है, ऑप्शन नंबर ए हो जाएगा, नरम लोहे के बनाए जाते हैं। अनुचुंबकीय पदार्थों की चुंबकशीलता का मान क्या होता है बतलाइए, इसकी चुंबकशीलता का मान बतलाइए, एक से अधिक होता है, कितना बार ये सभी क्वेश्चन आपको हम बतला चुके हैं, एक से अधिक होता है। उदासीन बिंदु पर बी का मान क्या हो जाएगा, शून्य हो जाएगा, बी का मान क्या हो जाएगा, शून्य हो जाएगा उदासीन बिंदु पर। अगला, लेंज का नियम किस भौतिक राशि का संरक्षण करता है, ऊर्जा का, ये सभी तो जुबान पर ही आना चाहिए, ऑप्शन नंबर ए हो जाएगा। प्रेरकत्व का मात्रक क्या होता है, प्रेरकत्व का मात्रक एक हेनरी होता है, तो बट इसमें आपका हेनरी नहीं दिया गया है तो क्या मारिएगा, तो प्रेरकत्व का मात्रक ओम सेकेंड दिया गया है, यही मार दीजिए, ऑप्शन नंबर ए भी याद रखिएगा, ओम सेकेंड। अगला है एल बट्टा आर की बीमा निम्नलिखित में से किसकी बी, बीमा के बराबर है, तो देखिए एल बट्टा आर का बीमा आप सभी जानते हैं M zero L zero T होता है, तो इस इसमें से हो जाएगा आपका किसका, आप सभी जानते हैं सी का भी बीमा यही होता है, एल सी का भी बीमा यही होता है, रूट अंदर है तो क्या हुआ आपका ऑप्शन नंबर आपका क्या हो जाएगा, सी नंबर आपका बिल्कुल सही जवाब हो जाएगा, ठीक है। चलिए अगला है किसी प्रत्यावर्ती धारा का शिखर मान, देखिए आई नोट बराबर इसका वर्ग धारा का वर्ग माध्य मूल मान I R M S बराबर आपको हम बहुत बार बतला चुके हैं, इस फार्मूला को याद ही रखिएगा। I R M S बराबर क्या फार्मूला होता है जल्दी से बतलाइएगा, क्या होता है, root I naught I naught बट्टा रूट टू होता है, सभी को याद है कि नहीं बताइए, हाँ याद होगा। चलिए आई नोट का मान आपको दिया गया पाँच, पाँच रूट टू आ बट्टा आ रूट टू नीचे है, रूट टू से रूट टू कट जाएगा, कितना बचा पाँच, ऑप्शन नंबर पाँच एम्पियर हो जाएगा, ऑप्शन नंबर ए। चलिए अगला क्वेश्चन है आपका, एक प्रत्यावर्ती धारा परिपथ में आठ आठ ओम का प्रतिरोध तथा छः ओम का प्रेरकत्व श्रेणी क्रम में लगे परि परिपथ की परिपथ की प्रतिबाधा क्या होगी? इसकी प्रतिबाधा फार्मूला आपको याद है कि नहीं? सच बताइए, जेड बराबर फार्मूला क्या होता है? आप अगर पढ़े होंगे तो आपको, अगर नहीं पढ़े होंगे तो इसको याद रखिएगा। जेड बराबर फार्मूला होता है R square plus omega omega L का क्या होता है? होल स्क्वायर। ये तो कई बार हम आपको बतलाए हैं ऑब्जेक्टिव की तरह में। तो आर का मान देखिए आठ आठ है, प्रतिरोध आठ ओम है, तो आर का मान रख दीजिए आठ का स्क्वायर और प्लस ओमेगा एल। यानी देखिए यह प्रेरकत्व है, प्रेरणिक प्रेरणिक क्या कहना, प्रेरणिक प्रतिघात करना चाहिए या प्रेरणिक प्रेरकत्व करना चाहिए, तो इसमें थोड़ा मिस किया है तो कोई दिक्कत नहीं है, आप इस, इस तरह से समझ सकते हैं, ठीक है। तो ओमेगा एल का मान इसमें आप प्रेरणिक प्रतिघात बराबर ओमेगा एल से सूचित करते हैं, आपको पता होगा। तो इसका मान दिया गया है छः, तो छः स्क्वायर कर दीजिए, तो आप देखिए गुना कर दिए, आठ का स्क्वायर आठ आठ चौंसठ हो जाएगा, आप प्लस छः का स्क्वायर कितना हो जाएगा, छः छः छत्तीस हो जाएगा, जोड़ दीजिए चौंसठ छत्तीस एक सौ हो गया, और एक सौ का वर्गमूल कितना होता है, दस होता है। चलिए ऑप्शन नंबर कहाँ है, हाँ मिल गया, ऑप्शन नंबर आपका बी नंबर बिल्कुल आपका सही जवाब हो जाएगा। चलिए आगे की ओर बढ़ते हैं। अच्छा लग रहा हो तो एक बार लाइक कीजिएगा और चैनल पर जो भी स्टूडेंट पहली बार है चैनल को जरूर सब्सक्राइब कर लीजिएगा, ठीक है। तप्त तार आमीटर तथा तप्त तार वोल्ट मीटर दोनों का कार्य सिद्धांत धारा के निम्नलिखित में से किस प्रभाव पर यह आधारित होता है? सभी स्टूडेंट रट रट लीजिएगा, ये रासायनिक प्रभाव पर प्रभाव पर यह आधारित है, ठीक है। अगला देखिए, विशुद्ध परिकीय परिपथ में शक्ति गुणांक का मान कितना होता है? इसका मान कितना होता है? शून्य होता है, शून्य हो जाएगा ऑप्शन नंबर आपका है। किसी ट्रांसफार्मर में क्या संभव नहीं हो सकता है, तो इसमें दिश संभव नहीं हो सकता है, ये तो ऑप्शन नंबर आपका बी नंबर बिल्कुल सही जवाब हो जाएगा। एल आर परिपथ का प्रतिबाधा क्या होता है, जल्दी से बता दीजिए। Root under R square plus omega square L square हो जाएगा, ऑप्शन नंबर आपका बिल्कुल डी नंबर सही जवाब हो जाएगा, ठीक है। चलिए अगला है, निम्न में से कौन सी तरंगे विद्युत चुंबकीय नहीं होती है? विद्युत चुंबकीय तो नहीं होती है, तो अल्फा आपका अल्फा तरंगे हो जाएगा, इनमें से नहीं होते, गामा तरंगे, अवरक्त तरंगे, एक्स के ये तरंगे, ये सभी होता है, ठीक है। अगला सबसे अधिक आवृत्ति की तरंगे हो तरंगे हैं इनमें से, तो सही जवाब हो जाएगा रेडियो तरंगे इनमें सबसे अधिक आवृत्ति की है, ठीक है। ये नहीं परावैज्ञानिक लगा दीजिए, गलत हो जाएगा, ठीक है। विद्युत चुंबकीय तरंग का संचरण की दिशा क्या होती है बतलाइए। तो ये कर, इस सदिश क्रॉस बी सदी के सदिश के समांतर होता है, ये सभी स्टूडेंट को पता ही होगा क्योंकि सभी क्वेश्चन आपको रटवा दिए हैं। अब बतलाइए इसका half epsilon naught E square, जहां एप्सिलॉन निर्वात की विद्युतशीलता और ई विद्युत क्षेत्र की, इसका बीमा आपको बतलाना है। तो देखिए बीमा जब निकालते हैं ना, इसका इसको छोड़ देते हैं, नंबरिंग को छोड़, नंबर को छोड़ देते हैं, इसका बीमा बतला दीजिए। इसका बीमा आपका हो जाएगा M L inverse T inverse square, ठीक है। ऑप्शन नंबर आपका सी नंबर सही जवाब हो जाएगा। अगला है, यदि किसी माध्यम से निर्वात में संपूर्ण आंतरिक परावर्तन के क्रांति कोण का मान तीस डिग्री है तो मा, तो माध्यम में प्रकाश का वेग, प्रकाश का वेग क्या होगा, सिर्फ याद रखिएगा आपको प्रकाश का वेग क्या कितना होता है जानते हैं। प्रकाश का वेग यानी प्रकाश का चाल कितना होता है, तीन गुने दस की घात आठ होता है, सभी जानते हैं। और क्रांति कोण का मान तीस दिया है तो आपको सैंतीस का मान रख आ गया आपका एक बट्टा दो, एक बट्टा दो कर लीजिए। अब इसको सॉल्व कर लीजिए तो दो काट देखिए इसका मतलब आधा करना है, यानी तीन गुने दस की घात आठ बट्टा दो, एक तरह समझिए दो, तो इसका आधा हो जाएगा डेढ़, ठीक है। तो डेढ़ डेढ़ और गुने कुछ होगा तो ऑप्शन के हिसाब से देख लीजिए गुना क्या, हाँ देखिए डेढ़ वाला ऑप्शन मिल गया, मान लीजिए डेढ़ गुने यानी दस की घात आठ मीटर पर सेकेंड हो जाएगा ऑप्शन नंबर बी, ठीक है। अब देखिए ये क्वेश्चन काफ़ी ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, बहुत बार बतला दिए हैं। प्लस तीन डायोप्टर एवं माइनस दो डायोप्टर क्षमता के दो लेंस को मिलाकर एक संयुक्त लेंस बनाया गया है, यानी लेंस आपको कितना क्षमता कितना दिया गया है, पी का मान देख सकते हैं, तीन प्लस तीन है और उसके बाद माइनस दो है, तीन ही बच गया आपका पी बराबर मान आ गया, एक डायोप्टर मान आ गया है पी का मान, मिलकर एक संयुक्त लेंस बनाया। तो संयुक्त लेंस की फोकस दूरी ये आप, आपसे एफ का मान पूछा जा रहा है, तो आप सभी जानते हैं पी बराबर क्या होता है, एक बट्टा एफ होता है, तो आपको एफ का मान निकालना है, तो एफ का मान निकालिए कैसे, इसको इसको इधर एफ बराबर तब क्या हो जाएगा, एफ बराबर आपका क्या हो जाएगा, एक बट्टा आपका क्या हो जाएगा, पी हो जाएगा, गुना कीजिएगा तो एक बट्टा पी आना, पी आ जाएगा। तो देखिए कैसे, देखिए कोनमा कोन में गुना कीजिए तो पी एफ बराबर एक हो जाएगा, तो फिर अगर एफ का मान चाहिए तो एफ बराबर एक बट्टा पी हो जाएगा, तो एफ बराबर आपका एक बट्टा पी का मान देखिए एक डायोप्टर निकालें तो एक एक कट जाएगा, या एक आपका क्या हो गया, एक मीटर आपका आंसर कहाँ है, है? हाँ चलिए मिल गया, ऑप्शन नंबर आपका क्या हो जाएगा, सी नंबर, चलिए ऑप्शन नंबर सी हो जाएगा। अगला खगोलीय दूरदर्शी में अंतिम प्रतिबिंब होता है, तो देखिए खगोलीय दूरदर्शी में अंतिम प्रतिबिंब आपका काल्पनिक एवं उल्टा है, तो सभी स्टूडेंट याद रखिएगा। अगला है समान आयाम एवं समान तरंगदैर्ध्य के दो प्रकाश तरंग तरंगे अध्यारोपित की जाती है, परिणामी तरंग का आयाम अधिकतम होगा जब उनके बीच कलांतर कितना होगा, बतलाए, जब उनके बीच कलांतर क्या होगा, पाई बाय टू यानी नाइन्टी डिग्री होना चाहिए, ऑप्शन नंबर सी। अगला है कौन सी घटना प्रकाश के तरंग की अनुप्रस्थ तरंग की प्रकृति का पुष्टि करता है, ध्रुवण, ये सभी तो रटवा दिए ध्रुवण। अगला ध्रुवित क्या है क्वेश्चन आपका, ध्रुवित प्रकाश के कंपन तल पर ध्रुवण तल के बीच ध्रुवण पर पूछा है नाइन्टी डिग्री का मान हो जाए, नाइन्टी डिग्री हो जाएगा और विषुवत रेखा पर आपका जीरो डिग्री होता है, आपको बतला दिए हैं। प्रकाश वैद्युत उत्सर्जन की घटना में आपतित प्रकाश की तीव्रता बढ़ने पर प्रकाश प्रकाश की वैद्युत धारा क्या होती है, इसकी वैद्युत धारा का मान क्या होता है, बढ़ जाता है इसकी वैद्युत धारा का। अगला है आपका निम्नलिखित में से किसका निरोधी विभव सबसे कम होता है? निरोधी विभव जो है सबसे लाल रंग ला, लाल प्रकाश का आपको बतला दिए हैं, ऑप्शन नंबर बी। द्रव्य तरंगों का तरंगदैर्ध्य क्या होता है? लैम्डा बराबर बतलाइए एच बट्टा एच बट्टा न्यू बतलाए थे, नहीं अभी पी दिया है तो क्या दिक्कत है, ऑप्शन नंबर ए मार दीजिए ना, कोई दिक्कत नहीं है। अगला देखिए हाइड्रोजन परमाणु के भू परमाणु के भूतल ऊर्जा स्तर में इलेक्ट्रॉन का कोणीय संवेग, इलेक्ट्रॉन का कोणीय संवेग बतलाइए, बतला दिए एच बट्टा क्या होगा, टू पाई हो जाएगा, ऑप्शन नंबर बिल्कुल ऑप्शन नंबर आपका क्या हो जाएगा, बी नंबर आपका सही जवाब हो जाएगा, ठीक है। रट नहीं जाना आपको। हाइड्रोजन स्पेक्ट्रम की लाइमन सरणी पड़ती है, लाइमन सरणी जो पड़ती है आपका जल्दी से बताइए, पराबैंगनी क्षेत्र में पड़ती है, पराबैंगनी क्षेत्र में। अल्फा कण का अल्फा कण का आवेश प्रोटॉन के आवेश का कितना गुना होता है? ये ये तो आपका कितना होता है? आपका दो गुना होता है। कितना होता है? दो गुना होता है। अगला देखिए, एक एम यू के एक एटॉमिक मास ऑफ यूनिट बराबर क्या होता है? एक एम यू बराबर क्या होता है? तो ऊर्जा के रूप में आपसे पूछा जा रहा है, तुल ऊर्जा आपको बतलाना है इसका, तो हो जाएगा नौ सौ इकतीस मेगा इलेक्ट्रॉन वोल्ट। एम मतलब मेगा, ई मतलब इलेक्ट्रॉन वोल्ट। सूर्य की विकिरण ऊर्जा का स्रोत है इनमें से, इसका स्रोत होगा नाभिकीय संलयन। सूर्य के विकिरण ऊर्जा का कल परसों ही एक वीडियो में क्वेश्चन बतलाए थे न, सूर्य के विकिरण हाइड्रोजन का किसमें, हीलियम में संलयन होता है, इसलिए नाभिकीय हुआ संलयन, ठीक है। पी टाइप अर्धचालक, अर्धचालक वैद्युत रूप, पी टाइप अर्धचालक वैद्युत रूप में होता है, इसका वैद्युत रूप में होता है, ये उदासीन रहता है, ठीक है। आपका जर्मेनियम डायोड का प्राचीर विभव लगभग प्राचीर विभव का मान कितना हो जाएगा? इसका मान आपका जीरो पॉइंट तीन वोल्ट हो जाएगा, याद रखिएगा, हम याद रखिएगा सभी स्टूडेंट जुबान पर। जर्मेनियम डायोड का प्राचीर, जर्मेनियम का आपसे पूछा जा रहा है तो जर्मेनियम का हमेशा याद रखिएगा जीरो पॉइंट तीन वोल्ट होता है। अगर आपसे सिलिकॉन का पूछेगा ना एस आई का, उसका मान होता है जीरो पॉइंट सात वोल्ट, ठीक है। ये क्वेश्चन हमेशा दोनों याद रखिएगा, जर्मेनियम का हो जाएगा जीरो दशमलव तीन वोल्ट और सिलिकॉन का जीरो दशमलव सात वोल्ट, ठीक है। चलिए आयाम मॉडुलन सूचकांक का मान बतलाइए, जीरो तथा एक के बीच, जीरो तथा एक के बीच, एक तथा जीरो के बीच या जीरो तथा एक के बीच, बात तो वही है। अगला ऑप्शन नंबर सी हो जाएगा, यदि गोले पर आवेश दस माइक्रोकुलम उसकी सत्ता पर विद्युत फ्लक्स, ये तो कई बार क्वेश्चन बतला चुके हैं, कितना होता है छत्तीस पाँच दस की घात चार newton metre square coulomb square. अब माइनस वाला नहीं लगा दीजिएगा, क्योंकि अभी तक हम जितना भी क्वेश्चन किए हैं ना तो उसका आंसर बी ही था, ईमानदारी पूर्वक बतलाइएगा, उसमें आंसर बी ही था, यही ये ऑप्शन बी नंबर पर था। तो सभी स्टूडेंट को अगर याद होगा डायरेक्ट बी मार दीजिएगा तो गलत हो जाएगा, पढ़ लेना। छत्तीस पाँच उन्नीस के बाद चार न्यूटन मीटर स्क्वायर बट्टे कूलम स्क्वायर, सॉरी कूलम हो जाएगा। अगला स्व प्रेरकत्व एल तथा कोणीय आवृत्ति ओमेगा के गुणनफल की इकाई क्या होती है? ओम होती है, ओम होती है, याद रखिएगा ओम हो जाएगी, ऑप्शन नंबर ए हो जाएगा। एक आवर्धक लेंस जिसकी क्षमता बारह डायोप्टर, आवर्धक क्षमता आपको बतलाना है, इसकी चार ही हो जाएगा। कई बार ये क्वेश्चन तो आपको करवा दिए, सॉल्व करने की जरूरत ही नहीं है, चार हो जाएगा आंसर। ब्रूस्टर का नियम क्या होता है? म्यू बराबर टेन I P, mu बराबर ten I P, option number A, ठीक है। इसी तरह आप एग्जाम में भी फोर कराइएगा, ठीक है। यदि किसी विभवमापी के तार की लंबाई बढ़ा दी जाए तो संतुलन बिंदु पर प्राप्त क्या होगा? इसके संतुलन बिंदु पर आपका अधिक लंबाई प्राप्त होगा, अधिक लंबाई पर प्राप्त होगा संतुलन बिंदु। नेंड गेट का बुलियन व्यंजक बतलाइए, ये सब हम आपको कह दें। एंड एंड आपको एंड गेट का याद है, ए डॉट बी बराबर क्या होता है, वाई होता है। नेंड पूछा है, एन के बदले रैकरिंग चढ़ा दीजिए, ऑप्शन नंबर आपका सी नंबर सही जवाब हो जाएगा। अगला है आपका एक समतल तरंगाग्र निम्न में से किसका भाग होता है? ये जो भाग होता है आपका गोलीय तरंगाग्र का ये भाग होता है, ठीक है। चलिए अगला निम्नलिखित में से तर्कित प्रतीक ये किस गेट को निरूपित करता है? तो आपको बतला है डी जगती है तो आपका क्या हो जाएगा, किस गेट को निरूपित करता है आपका, तो वाई बराबर अलग है आपका ए प्लस क्या हो जाएगा, ये किस गेट को निरूपित करता है? ये एंड गेट, एंड गेट में किस गेट को हो जाएगा बतला दीजिए। ये अलग करना यानी आपका हो जाएगा ऑप्शन नंबर आपका क्या हो जाएगा, ऑप्शन नंबर आपका डी नंबर आपका सही जवाब हो जाएगा। क्या हो जाएगा, डी नंबर आपका बिल्कुल सही जवाब हो जाएगा, ठीक है। याद रखिएगा आपका क्या हो जाएगा, डी नंबर बिल्कुल सही जवाब हो जाएगा, ठीक है। चलिए कोई दिक्कत नहीं होना चाहिए। चलिए अगला क्वेश्चन देखते हैं हम लोग। अगला क्वेश्चन है आपका, ये क्वेश्चन इंपॉर्टेंट है, याद रखिएगा। क्या है, अगर प्रकाश का वेग, प्रकाश का वेग हवा में इतना हो और जल में इसका मान, उसका क्रांतिक कोण का, इसका क्रांतिक कोण का मान आपको बतलाएं, साइन इनवर्स आपका दो बट्टा तीन हो जाएगा इसका क्रांतिक कोण में। अगला है आपका अबिंदुकता दूर करने के लिए कौन सा लेंस का इस्तेमाल हम लोग करते हैं, यानी एस्टिग्मेटिज्म यानी अबिंदुकता को दूर करने के लिए किस लेंस का उपयोग करते हैं, बेलनाकार लेंस का उपयोग करते हैं। कांच के लिए किस रंग का अपवर्तनांक अधिक होता है, कांच के लिए तो आपका होता है बैंगनी रंग का, ऑप्शन नंबर आपका सी हो जाएगा। अगला देखिए, व्यतिकरण फ्रिंज की चौड़ाई होती है, ये जो होता है आपका तरंगदैर्ध्य के समानुपाती होता है। अगला है, यदि विद्युत विद्युतीय क्षेत्र तथा अनुगमन वेग क्रमशः ई तथा वी हो तो संचार संचालकता क्या होगा, इसका संचालकता आपका वी डी बट्टा ई हो जाएगा, वी डी बट्टा ई। अगला है, किसी एल सी आर परिपथ में ऊर्जा का क्षय किसमें होता है, ऊर्जा का क्षय आपका प्रतिरोधक में होता है, ऑप्शन नंबर आपका क्या हो जाएगा, ए नंबर। बतलाइए सत्तर क्वेश्चन, इसका पीडीएफ हम आपको टेलीग्राम पर दे देंगे, टेलीग्राम ग्रुप का नाम बतला देते हैं। सबसे पहले इस चैनल को आप सभी सब्सक्राइब कर लीजिए, वीडियो को लाइक कर दीजिए। टेलीग्राम ग्रुप का नाम है आपका, जो इस चैनल का नाम है Nkk Official, official official three M, यही टेलीग्राम ग्रुप का भी नाम है। जाइए ज्वाइन हो जाइए, इसका पीडीएफ हम दे देते हैं, सभी क्लास का पीडीएफ दे देते हैं टेलीग्राम पर, ठीक है। तो चलिए फिर मिलते हैं हम लोग नए वीडियो में। वीडियो देखने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद।